अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ड्रामा से बेलगाम में आ चुका है थोड़ा सा ट्विस्ट, लेकिन वो ट्विस्ट भी ऐसा फीका किया इस अफनान ने। तो जल्दी से बढ़ते हैं रिव्यू की जानिब। रमशा जिसकी तबीयत खराब हुई तो उसकी चाची उसे हॉस्पिटल ले गई। वहां पर उसका चेकअप हुआ तो मालूम हुआ कि Ramsha Umeed Se है, वो माँ बनने वाली है। रमशा और चाची तो बहुत ही खुश हो जाती हैं। ऐसे में चाची कॉल करती है अफनान को, मगर वो अटेंड नहीं करता। तो ऐसे में चाची ने कॉल की आखिर इस फुप्पो बेगम को। मैंने उसे कॉल की थी लेकिन उसने उठाया नहीं, शायद वो बिजी होगा, तो सोचा आप ही को फोन करके ये खुशखबरी दे दूं। ये सुनने के बाद तो इस फुप्पो के कान खड़े हो गए। कैसी खुशखबरी कि जैसा मैं सोच रही हूँ वैसा तो नहीं हो गया। तो चाची ने आखिर ये खुशखबरी दे ही दी। दो से तीन बार माशाल्लाह पढ़ने के बाद वो फुप्पो को बता ही देती हैं कि आप नानी और दादी दोनों बनने वाली हैं, Ramsha Umeed Se है। ये सुनने के बाद तो फुप्पो को बड़ी परेशानी लाहक हो गई। ऐसे में अलीजे भी आ गई तो अपनी वालदा का चेहरा देखकर कहती है, क्या बात है मामा, आप कुछ परेशान सी लग रही हैं। अब वो सोच रही हैं कि बेटी को कैसे बताऊं। अलीजे वो रमशा प्रेग्नेंट है। ये सुनने के बाद तो अलीजे को ऐसे लगा जैसे उसकी सारी खुशियों पर पानी फिर गया हो। यही अलीजे थी जो रमशा की खुशियां बर्बाद करने के लिए शानी से, हालांकि उसका बच्चा था, नशावर दवाई देकर उसे उसका बच्चा ही छीन लिया। और अब जब बात है अफनान की और अफनान के होने वाले बच्चे की, तो अलीजे को तो कुछ ज्यादा ही जलन होती है। अब बैठी आंसू बहाती है। मेरी जिंदगी में जब भी कोई पेशरफ्त होती है, ये रमशा मेरे बराबर आकर खड़ी हो जाती है। इस लड़की ने मेरी सारी खुशी बर्बाद कर दी है। मैं चाहती थी अफनान को बच्चे की खुशी मैं दूं, मगर अब तो रमशा की तरफ से भी उसे औलाद हो जाएगी। वालदा उसे समझाती है, तुम खुशी दोगी उसे, वो तुम्हारी कदर क्यों नहीं करेगा। अब अलीजे को अपनी माँ की इन छोटी मोटी बातों से क्या फर्क, क्योंकि जैसी माँ वैसी बेटी। ये माँ भी तो अपना पूरा पूरा हिस्सा डाल ही रही है कि अफनान और रमशा के रास्ते हमेशा के लिए जुदा हो जाएं, ये अफनान इसे बदगुमान हो जाए। मगर ये सुनकर तो माँ को भी परेशानी है। खैर वहां पर अब अफनान जो कि रमशा को घर वापस ले आता है। रमशा खुश थी, बहुत सी उम्मीदें वाबस्ता की थी, मगर इस अफनान बादशाह की नाराजगी है कि जा ही नहीं रही। अफनान आप खुश नहीं हैं? मुझे लगा था इतनी बड़ी खुशखबरी सुनकर आपकी नाराजगी शायद खत्म हो जाएगी, आपका दिल मेरे लिए नरम हो जाएगा। मगर ये अफनान है कि माथे पर बल देकर बैठा है, मगर अफनान आपकी खुशी कहीं दिखाई नहीं दे रही। तभी उसे वो सवाल भी करती है कि आप वाकई खुश नहीं हैं। तभी अफनान रमशा को देखता है और वहां से उठकर जाने की करता है। यूं इस अफनान के इस रवैये ने सारा ट्विस्ट ही बेकार कर दिया, क्योंकि सभी व्यूअर्स को इस ट्विस्ट का इंतजार था कि कब Ramsha Umeed Se होगी और इस अफनान बादशाह सलामत का मूड सही होगा। मगर ये अफनान है कि अपने तख्त से नीचे ही नहीं उतर रहा। तो ऐसे में व्यूअर्स आपको भी ये टीजर देखने के बाद क्या लगा है कि नेक्स्ट एपिसोड में ट्विस्ट दिखाने वाले हैं कि अफनान की बदगुमानी खत्म होगी और ये अलीजे पकड़ेगी इसका गिरेबान, यानी ये अपनी असलियत निकाल बाहर करेगी। और तब इस कान के कच्चे अफनान को मालूम होगा कि अलीजे उससे मोहब्बत कभी करती नहीं थी, जूते की नोक पर तो रखती थी। इसके मुतालिक हमें अपनी कीमती राय का इजहार जरूर कीजिएगा। मज़ीद ड्रामा रिव्यूज के लिए आप देखते रहिए Urdu TV.